चलिए दोस्तों, आज बनाते हैं कुछ अलग तरीके की रोटी जो सच में इतनी टेस्टी होगी, मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था। तो करना क्या है, एक बोल में हमने लिया डेढ़ कप गेहूँ का आटा, इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक, साथ में ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच अजवाइन, दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे और इन सारी चीज़ों को बढ़िया से मिला लेंगे। लेकिन इससे पहले हम इसमें डाल देंगे लगभग टू टेबल स्पून के जितना ऑयल। ये देखिए, तेल डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके हम इसका डो तैयार करेंगे। डो हमें वैसे ही तैयार करना है जैसे आप नॉर्मल रोटी के लिए लगाते हैं, बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर डो हमारा रेडी है। इसको हम दो बड़े पार्ट में ऐसे डिवाइड कर लेंगे क्योंकि ये जो रोटी बनती है वो थोड़ी सी बड़े साइज़ की होती है और थोड़ी सी मोटी भी होती है, तो इसमें आटा थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। तो बड़ी सी लोई हमने ले ली एक और इसको इस तरीके से गोल करेंगे, फिर थोड़ा फ्लैट कर देंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा सूखा आटा लगा देंगे। हाथ से ही थोड़ा सा बड़ा कर लें या फिर डायरेक्ट बेलन से भी बेल सकते हैं। और अब हमें इसे बेल लेना है। ध्यान रखें यहाँ पर हमें रोटी को थोड़ा सा मोटा रखना है, पतला नहीं बेलना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इतनी थिकनेस की ये रोटी यहाँ पर बेल करके रेडी कर ली हुई है। और अब हम इसमें आगे का कुछ काम करेंगे। तो करना क्या है, एक फोक लिया है मैंने और बैक साइड से हमें इसमें इस तरीके से ऐसे निशान बना देने हैं। तो पूरे में अच्छे से इसमें बना देना है। इससे क्या होगा कि जब आप इसे सेकेंगे तो ये बहुत अच्छे से सेकेगी, कहीं से भी बिल्कुल कच्ची नहीं लगेगी। ये देखिए फ्रेंड्स, पूरे इसमें हमने इस तरह से निशान बना दिया है। और अब हम चलते हैं आगे की प्रोसेस की तरफ। तो सबसे पहले हमने गैस पे एक तवा रखा है, इसमें हम इस रोटी को डाल देंगे। एक साइड से थोड़ा सा सिकने देंगे मीडियम फ्लेम में, इसके बाद हम इसे पलट देंगे। और पलटने के बाद इस तरह से चिमटे से हमें इसमें ऐसे मार्क्स बनाने हैं। ये देखिए, तो इसमें बहुत अच्छा उभार आ जाएगा। तो पूरी रोटी में जस्ट बगल में इस तरीके से बनाते जाइए। पहले एक गोला इस तरह से बना लीजिए, फिर एक गोला कंप्लीट होने के बाद दूसरा भी इसी तरीके से, यानी कि पूरी रोटी में हमें इस तरीके के निशान बना देने हैं। फ्रेंड्स, आप हमारी ये वीडियो कौन सी सिटी से देख रहे हैं हमें कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा और ये भी बताइएगा कि इस रोटी को आप लोग क्या कहते हो। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर इस तरीके से निशान बना दिए हैं। अब एक साइड से जब ये सिक जाएगी तो हम इसे पलट देंगे। ये देखिए, एक साइड पे हल्का सा कलर भी आ गया है।
यहाँ पर सेकने के लिए हम मीडियम फ्लेम का इस्तेमाल करेंगे और इस तरह से थोड़ा सा घुमा घुमा के इसे अच्छे से सेकना है क्योंकि रोटी थोड़ी सी मोटी है। दूसरी तरफ भी इसमें अच्छे से निशान आ गए हैं, तो थोड़ा सा दूसरी साइड से हमने इसे और सेक लिया है। और इसके बाद हम इसे इस तरह से स्टैंड में रखेंगे और इसको ऐसे सेक लेंगे। आप चाहें तो डायरेक्ट गैस फ्लेम पर भी सेक सकते हैं। तो यहाँ पर भी हम मीडियम फ्लेम में ही सेकेंगे। घुमा घुमा के रोटी को अच्छे से सेकना है। ये देखिए कितना बढ़िया सा प्यारा सा कलर आया है। दूसरी तरफ से भी हम थोड़ा सा सेक लेते हैं और ये हमारी बहुत ही मज़ेदार राजस्थान की khoba roti बनके तैयार है। आप लोग इसे क्या कहते हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और बस गर्मा गर्म रोटी में लगा दीजिए बढ़िया से देसी घी। और भाई ये रोटी तो लहसुन की चटनी के साथ मैं सर्व कर रही हूँ, मुझे बहुत पसंद आई। आप इसे अपनी पसंद की सब्जी के साथ भी खा सकते हैं या लहसुन की चटनी के साथ, तो ये बहुत मस्त लगती है। तो ट्राई कीजिएगा, रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा।